जय हिंद साथियों, आप सभी को जोहार। आज हम लोग बना रहे हैं चौहत्तरवां गणतंत्र दिवस। इसके लिए सबसे पहले आप सभी लोगों को बहुत सारी शुभकामनाएं। हमारा जो भी कर्तव्य है हमारे देश के प्रति उसे हम फुलफिल कर सके, ऐसी मैं कामना करता हूं। और शुरू करते हैं आज का सेशन। जैसा कि आपको पता है, इस सेशन में हम लोग डिस्कस करते हैं Prabhat khabar के एडिशन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण न्यूज जो चर्चा में रहते हैं। तो आज हम लोग डिस्कस करेंगे 25 जनवरी की कुछ महत्वपूर्ण न्यूज जो चर्चा में रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। आज का पहला क्वेश्चन है, झारखंड राज्य के निजी क्षेत्र में स्थानीय उम्मीदवारों का नियोजन अधिनियम 2021 के तहत निम्न में से क्या सही नहीं है? आपको बताना है कि इनमें से क्या सही नहीं है। इसका लाभ 10 कर्मचारियों के काम करने वाले कंपनियों पर लागू होगा, 40,000 से कम की मासिक वेतन वाली नौकरियों में लागू होगा। लगभग 600 कंपनियां इसके तहत अब तक रजिस्टर की जा चुकी हैं और इसके तहत स्थानीयता का आधार 1932 रखा गया है। तो इनमें से क्या सही नहीं है? इसमें से डी जो है ये सही नहीं है। ध्यान रखिएगा, अभी तक इसका कोई स्थानीयता का आधार जो है वो सही नहीं है। ध्यान रखिएगा, पहले 1985 का जो सर्वे है उसे माना गया था, लेकिन उसे भी जो है रद्द कर दिया था सरकार ने और अभी 1932 को नियोजन से जोड़ा ही नहीं गया है। तो इसलिए अभी कोई इसका विशेष प्रावधान नहीं किया गया है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और इसीलिए इस प्रॉपर अधिनियम को लागू करने में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। इसके लिए एक समिति भी बनाई गई है नलिन सोरेन की संयोजन में। नलिन सोरेन जो है इस कमेटी के संयोजक हैं। इन्हीं के संयोजन में एक कमेटी बनाई गई है और ये जो कमेटी है अभी जांच करेगी कि कैसे इसको झारखंड राज्य में इम्प्लीमेंट किया जाए। लेकिन इसमें सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आ रही है वो ये आ रही है कि स्थानीयता का कोई आधार अभी तक सरकार ने इसके तहत रखा ही नहीं है। यही सबसे बड़ी चुनौती है इस प्रॉपर एक्ट को झारखंड में लागू करने की। तो इससे संबंधित ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। बाकी इसके बारे में अगर आपको डिटेल में पढ़ना है तो मेरे पास एक्ट का ड्राफ्ट है, ठीक है। उस एक्ट का, का जो ड्राफ्ट है उसे मैं टेलीग्राम चैनल पे डाल दूंगा, आप लोग उसे अच्छे से रीड कर सकते हैं और इसके बारे में आप डिटेल में सब कुछ जान सकते हैं। Telegram channel study with Suraj के नाम से ही है, आप सर्च करेंगे टेलीग्राम में जाकर तो आपको मिल जाएगा। बात करते हैं आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है, यूजीसी की नई गाइडलाइन के अनुसार स्नातक स्तरीय विद्यार्थियों को नई शिक्षा नीति के तहत कितने वयस्क नागरिकों को शिक्षित करने के लिए एक विशेष विषय सिलेबस में जोड़ा गया है। देखिए पहले क्या होता था, पहले तो जो सब्जेक्ट थे उसी के रिगार्डिंग सब्जेक्ट होते थे ना, लेकिन नई जो शिक्षा नीति है 2020 के तहत, ध्यान रखिएगा, नई शिक्षा नीति 2020 के तहत एक अलग से सब्जेक्ट जोड़ा जा रहा है, सब्जेक्ट की तरह ही, जिसमें एक यूजी अंडर ग्रेजुएट जो विद्यार्थी होगा उसे कितने, तो पाँच पाँच वयस्क नागरिकों को जो है साक्षर करना पड़ेगा, ठीक है, पाँच वयस्क नागरिकों को साक्षर करना पड़ेगा, उसे शिक्षित करना पड़ेगा और उसके लिए उसे क्रेडिट भी दिया जाएगा और क्रेडिट के आधार पर ही तो होता है आपका ग्रेजुएशन का पूरा जो स्टडी है वो, ठीक है। तो एक सब्जेक्ट के तौर पर यूजीसी के द्वारा जोड़े जाने की गाइडलाइन दी गई है और रांची यूनिवर्सिटी भी जो है उसमें इम्प्लीमेंट करना जा रहा है और ये जो है अगले सेशन से शुरू होगा। अगला सेशन मतलब 2023-24 जो सेशन आएगा उसमें ये चीज़ लागू हो जाएगा। तो एक नई पहल है नई शिक्षा नीति के तहत। बात करते हैं थोड़ा सा हम लोग यूजीसी के बारे में। तो यूजीसी आप सभी को पता होगा, यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन, जो प्रमुख रूप से यूनिवर्सिटीज़ को जो है रेगुलेट करने का काम करती है और उनको ग्रांट्स देने का काम करती है, उनको अनुदान देने का काम करती है। तो ध्यान रखिएगा ये जो यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन है ये बन बहुत पहले गया था, मतलब कि 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को बन गया था, ध्यान रखिएगा। लेकिन इसे एक स्टेचुरी बॉडी मतलब कि सांविधिक निकाय के रूप में जो है वो मान्यता मिली आपका कब, तो उन्नीस सौ छप्पन में जो एक्ट बना था उसके तहत, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। उन्नीस सौ छप्पन में जो है ये एक स्टेचुरी बॉडी के रूप में जो है स्थापित किया गया, लेकिन इसकी स्थापना की बात की जाए तो स्थापना 28 दिसंबर उन्नीस सौ तिरपन को ही जो है हो गया था। तो आप लोग पहले क्वेश्चन ध्यान से पढ़ेंगे, उसके बाद आंसर करेंगे। बात कर लेते हैं थोड़ा सा न्यू एजुकेशन पॉलिसी में जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है स्कूल के पैटर्न में बदलाव किया गया था, ठीक है। जो स्कूलिंग होता है अभी कैसे होता है, हम लोग जो है पहले होता होता है प्री नर्सरी, नर्सरी, केजी इस टाइप का, ठीक है। उसके बाद एक से लेकर दस तक होता है और फिर दस से बारह, इस तरीके से हम लोग जो है अभी पढ़ते थे। लेकिन अब क्या किया गया है ना, अब क्या किया है, टोटल चार मॉड्यूल में से बांट दिया गया है। किसमें किसमें, फाउंडेशनल, प्रिपेरेटरी, मिडिल और सेकेंडरी। तो ध्यान रखिएगा जो फाउंडेशनल है वो पाँच साल का है, जिसमें दो साल आपका पहला दूसरा और तीन साल उस पहले दूसरे क्लास से पहले का, मतलब तीन से छः साल और छः से आठ साल, ये पाँच साल जो समय देना है वो फाउंडेशनल कोर्सेस में देना है, फाउंडेशनल तरीके की स्टडी में देना है, ठीक है। उसके बाद तीन साल आपको लगाना है, तीन से पाँच, आठ से ग्यारह आयु वर्ग तक। उसके बाद क्लास छः से आठ, ये ग्यारह से चौदह तक, और क्लास नौ से बारह फिर ये हो जाएगा आपका टोटल कितने साल, तो चार साल। तो इस तरीके से चार कैटेगरीज में जो है बांट कर पढ़ाई कराई जाएगी, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ रीजनल लैंग्वेज और वोकेशनल कोर्सेज जैसे कि अलग अलग तरह के ट्रेनिंग देना, ये भी जो है नई एजुकेशन पॉलिसी में जोड़ा गया है। और ध्यान रखिएगा न्यू एजुकेशन पॉलिसी की जो ड्राफ्टिंग के जो चेयरमैन थे, ड्राफ्टिंग कमेटी के जो चेयरमैन थे वो थे के कस्तूरी रंगन। और के कस्तूरी रंगन कौन थे, तो इसरो के पूर्व चेयरमैन भी रह चुके हैं, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। इस कमेटी में झारखंड कैडर से जुड़े हुए एक आईएएस अधिकारी थे अमित खरे।
अमित खरे। और ये जो अमित खरे हैं उसमें थे शिक्षा सचिव, उसमें शिक्षा सचिव थे, इस चीज़ का भी आप लोग ध्यान रखिएगा। तो ये सब जानकारियाँ आपको यूजफुल हो सकती है आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन है नेशनल वोटर्स डे, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा 25 जनवरी को, क्योंकि 25 जनवरी 1950, 25 जनवरी 1950 को ही जो है राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। और इसी दिन जो है स्थापित किया गया था election commission of India, election commission of India जो है स्थापित किया गया था। ध्यान रखिएगा ये जो है भाग 15 के तहत आता है। भाग 15 के तहत एक जो है संवैधानिक निकाय है, संविधान में इसका मेंशन किया गया है, इस चीज़ का आप ध्यान रखिएगा। और इससे जुड़ा आर्टिकल कौन सा है? तीन सौ चौबीस, तीन सौ चौबीस इससे जुड़ा हुआ आर्टिकल है, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। आगे बात करते हैं तो इसकी थीम क्या रही? इसकी थीम रही है जो 2023 में जो राष्ट्रीय मतदाता दिवस हुआ, तो दो हज़ार तेईस में इस राष्ट्रीय मतदाता दिवस का थीम रहा वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम। ठीक है, वोट जैसा कुछ नहीं, वोट जरूर डालेंगे हम, ये थीम रहा। इस चीज़ का आप ध्यान रखेंगे। एक कार्यक्रम भी आयोजित किया गया था, ध्यान रखिएगा, तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस है, तेरहवां राष्ट्रीय मतदाता दिवस है। और इसमें एक कार्यक्रम आयोजित किया गया जिसमें मुख्य अतिथि के रूप में श्रीमती द्रौपदी मुर्मू जी थी और विशेष अतिथि थे किरण रिजिजू। किरण रिजिजू कौन है? अभी विधि और न्याय मंत्री हैं, इस चीज़ का भी ध्यान रखेंगे। और अभी ये चर्चा में क्यों है किरण रिजिजू जी? इन्होंने कोलिजियम सिस्टम, कोलिजियम सिस्टम क्या होता है? जो सुप्रीम कोर्ट है या फिर जो आपके हाई कोर्ट है, ठीक है, उसके चीफ जस्टिस इत्यादि का जो जज होते हैं उनको चुनाव के लिए कोलिजियम सिस्टम का प्रयोग किया जाता है। और कोलिजियम सिस्टम में जो है सरकार का डायरेक्ट कंट्रोल नहीं होता है, तो इसी के लिए जो है बार बार मुद्दा उठाते हैं किरण रिजिजू जी, और इसलिए अभी ये चर्चा में बने हुए हैं, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है, किरण रिजिजू। अब चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है भार ओएस, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो भार ओएस का निर्माण किस आईआईटी की मदद से किया गया है? अब तक इसकी जानकारी आप लोगों को मिल गई होगी। तो आईआईटी मद्रास, आईआईटी मद्रास जो है इसे डेवलप किया है। इसके बारे में थोड़ा डिटेल में हम लोग जानेंगे, ठीक है। तो ये है आपका भार ओएस, भार ओएस, ठीक है, make in India mobile operating system. और ये इसको बनाया किसने है? तो इसको बनाया है, ध्यान रखिएगा, जेन डी के, ठीक है, जेंड के, ये नाम ध्यान रखिएगा, जेंड के ऑपरेशंस प्राइवेट लिमिटेड, ठीक है, जेंड के ऑपरेशंस प्राइवेट लिमिटेड, और इसको शॉर्ट में बोलते हैं जेंड कोप्स, जेंड कोप्स ये कंपनी का नाम है। और ये कंपनी किसकी है? तो आईआईटी मद्रास की ही एक इनक्यूबेटेड कंपनी है। इनक्यूबेटेड मतलब होता है कि आईआईटी मद्रास के नीचे ही जो है ये कंपनी को मतलब कि पूरी तरह से फुलफिल किया गया है, इसको सेवा प्रदान की जाती है आईआईटी मद्रास के द्वारा। सारे जितने भी रिसोर्सेस होते हैं, जो भी ऑपरेशंस होते हैं, वो आईआईटी मद्रास ही हैंडल करता है और उसी के अंडर में जो है ये जेंट कॉप्स जो है वो काम करता है। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखनी है। और जेंट कॉप्स जो है ध्यान रखिएगा, इसको फंडिंग देता है कौन सा, तो department of science and technology S N T, ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी भारत सरकार के द्वारा जो है इसको फंड दिया जाता है और फिर इन्होंने जो है इस प्रॉपर भार ओएस को जो है डेवलप किया है। थोड़ा सा जान लेते हैं इसमें क्या क्या खूबी रहेगी इसके बारे में। तो देखिए, सबसे पहले तो समझ लीजिए कि ये भारत का पहला स्वदेशी एंड्रॉयड बेस्ड है। एंड्रॉयड बेस्ड है क्या? नहीं, एंड्रॉयड से अलग है, क्योंकि एंड्रॉयड को ही तो हम लोग क्या चाहते हैं, भारत से हटा देना, क्योंकि गूगल का जो है डायरेक्ट आधिपत्य हो गया है मार्केटिंग में। और इसीलिए ध्यान रखिएगा सीसीआई, ठीक है, सीसीआई जो है ये जुर्माना भी लगाई थी गूगल के ऊपर पिछले दिनों, न्यूज़पेपर में आप लोगों ने पढ़ा भी होगा। तो एंड्रॉयड को ही इसका जो आधिपत्य है इसी को कम करने के लिए स्वदेशी रूप से जो है भार ओएस का निर्माण किया गया है। और इसकी खूबियों की बात करें तो बहुत सारी इसमें खूबी है। सबसे पहले आईआईटी मद्रास इसको बनाया है, ये ध्यान रखना है। ध्यान रखिएगा धर्मेंद्र प्रधान जी, धर्मेंद्र प्रधान अभी वर्तमान में शिक्षा मंत्री है, ठीक है, धर्मेंद्र प्रधान और अश्विनी वैष्णव, अश्विनी वैष्णव, ठीक है, इन्होंने जो है मिलकर इसकी टेस्टिंग की। और ध्यान रखिएगा ये जो है इसमें बहुत सारी खूबियां हैं, जैसे इसमें भारतीय भाषाओं को जोड़ा जाएगा और किया जाएगा, सरकारी जो भी डिपार्टमेंट हैं उनकी जो गोपनीयता होती है उसको मेंटेन किया जाएगा, मतलब कि जैसे कि रो हो गया, आईबी हो गया या फिर ईडी हो गया, इन सब जुड़े जो भी काम करते हैं ये सब जो एजेंसियां हैं उनकी जो गोपनीयता है उसको भी अच्छे तरीके से उसमें मेंटेन किया जाएगा। फाइव जी क्लाउड बेस्ड होगी, मतलब कि क्लाउड बेस्ड ऑपरेटिंग सिस्टम होने से फ़ायदा ये होता है ना कि आपकी मोबाइल में स्पेस कम भी रहे तो भी आप इजीली हर चीज़ यूज कर पाएंगे। तो ये एक तकनीक जो है इसमें विशेष रूप से ऐड की गई है। इसके साथ ही साथ इसमें मिलेगा आपको पास की सुविधा, ठीक है। पास का फुल फॉर्म होता है private app store service, private app store service. और जैसे कि अभी आप गूगल में यूज कर पाते हैं, गूगल एंड्रॉयड में यूज कर पाते हैं प्ले स्टोर, उसी तरीके से इसका सेपरेट प्ले स्टोर भी रहेगा, तो आपको कोई परेशानी नहीं होगी। उसके बाद नो डिफ़ॉल्ट ऐप भी इसमें मिलेगा, एन डी एस। इससे फ़ायदा ये होगा ना कि आप कोई भी ऐप यूज करना चाहेंगे पर्सनली आप यूज कर सकते हैं आपकी सुविधा के अनुसार। अभी गूगल या फिर एंड्रॉयड में क्या होता है कि कुछ ऐसे ऐप्स हैं जो एंड्रॉयड के ही हो सकते हैं, मतलब गूगल के ही हो सकते हैं, बाकी किसी भी दूसरे आप थर्ड पार्टी का यूज नहीं कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें इसमें नहीं होगी, परेशानी थोड़ी कम होगी। और जो यूज़र है उसकी सुविधा को देखते हुए यूज़र अपने अकॉर्डिंग जो है कई सारी चीज़ें कर सकता है। तो ये बहुत सारी सुविधा इसमें दी गई है। अभी इसको जो है पब्लिक के लिए लॉन्च नहीं किया गया है, लेकिन जल्द ही आने वाले दिनों में इसे पब्लिक के लिए लॉन्च किया जा सकता है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा।
अब उसके बाद आईसीसी ने कुछ अवार्ड्स की घोषणा कर दी है 2022 के लिए। सारे अवार्ड्स की घोषणा नहीं हुई है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। कौन कौन से हो गई है वो मैं अभी बता दे रहा हूँ, बाकी इसकी एक कंप्लीट लिस्ट मैं आप लोगों को दे दूंगा। साथ ही साथ पद्म पुरस्कार, पद्म पुरस्कार की भी घोषणा हो गई है, ठीक है। थोड़ी देर में आप लोगों को एक वीडियो दे दूंगा जहाँ पे मैं जो भी इम्पोर्टेंट रहेगा उस पद्म अवार्ड से जुड़े हुए व्यक्तित्व के बारे में वो भी मैं आप लोगों को बता दूंगा। देखिए इसमें विनर्स की लिस्ट देखे देखते हैं अगर आईसीसी के लिए, ठीक है। तो आईसीसी में एक अवार्ड होता है आईसीसी इमर्जिंग प्लेयर वुमेंस के लिए, ठीक है। तो वुमेंस के लिए ध्यान रखने वाला बात है कि इंडिया से ही मिली है ये अवार्ड, रेणुका सिंह को दिया गया है। रेणुका सिंह को इंडिया की है emerging player award of the year female के कैटेगरी में, ठीक है। फीमेल कैटेगरी में emerging player of the year women के कैटेगरी में, महिला कैटेगरी में रेणुका सिंह। उसके बाद ICC men's T twenty cricketer of the year, और इस साल सबसे ज़्यादा फेमस यही रहे थे सूर्य कुमार यादव, स्काई भी इनको कहा जाता है, ठीक है। Surya Kumar Yadav S K Y sky भी इनको कहा जाता है। इनको मिला है ICC T twenty cricketer of the year और मेल के लिए। फीमेल में बात करें तो यही जो अवार्ड है T twenty cricketer of the year female में अगर बात करें, मतलब कि वुमेंस में, तो ये जो अवार्ड मिला है ये मिला है तहलिया मैकग्राथ को। तहलिया मैकग्राथ को मिला है, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं, ध्यान रखिएगा। और ये भी काफ़ी अच्छी क्रिकेटर है, ऑस्ट्रेलिया से इनका संबंध है। उसके बाद बात करें winner of the men's associate cricketer of the year, तो ये जो अवार्ड दिया गया है ये दिया गया है गेरहार्ड एरामस को, ठीक है, गेरहार्ड एरामस को। और ये जो है नामीबिया के हैं, नामीबिया के हैं, ये अवार्ड ध्यान रखिएगा। उसके बाद ICC men's emerging cricketer of the year, emerging cricketer of the year महिला में किसको, तो रेणुका सिंह को, और पुरुष में किसको, तो मार्को जेनसन को, मार्को जेनसन। और ये हैं साउथ अफ्रीका के, ये भी आपको ध्यान रखना है। और रैंकिंग की बात करें तो रैंकिंग में भारत जो है दो ऐसे कैटेगरीज में नंबर वन में आ गया है। एक तो आ गया है आपका ओडीआई टीम की रैंकिंग में, मतलब कि वनडे क्रिकेट की रैंकिंग में नंबर वन पे आ गया है, और टी ट्वेंटी की जो रैंकिंग होती है उसमें भी भारत नंबर वन पे आ गया है। लेकिन टेस्ट में ध्यान रखिएगा, टेस्ट क्रिकेट में अभी भारत नंबर दो पे है, नंबर एक पे है ऑस्ट्रेलिया, और ऑस्ट्रेलिया काफ़ी आगे भी है, देख सकते हैं एक सौ पंद्रह रैंक पे, एक सौ पंद्रह रेटिंग इसका है और ऑस्ट्रेलिया का एक सौ छब्बीस रेटिंग है, तो काफ़ी ज़्यादा है। ये चीज़ आप लोगों को ध्यान रखना है। तो आज के डिस्कशन में फ़िलहाल इतना ही था, ठीक है। जो भी इंपॉर्टेंट मुझे लगा एग्जाम के रिलेवेंट वो मैंने डिस्कस कर दिया। बाकी पद्म अवार्ड की घोषणा हो गई है तो उसकी भी वीडियो जल्द ही मिल जाएगी, या फिर आप उसे खुद से भी पढ़ सकते हैं। उसमें कुछ जो इंपॉर्टेंट होगा वो मैं आने वाले वीडियो में आप लोगों को बता दूंगा। तो चलिए, अपना जो त्यौहार है उसे ऐसे एंजॉय कीजिए। आज सरस्वती पूजा भी है, साथ ही साथ गणतंत्र दिवस भी है, तो दोनों को बहुत ही अच्छे तरीके से एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगले current affairs के वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।